इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Panby 40 tablet is a medicine that reduces the amount of acid produced in your stomach. इसे पेट और आंत के एसिड से संबंधित रोगों जैसे सीने में जलन, acid reflux, peptic ulcer disease और बहुत अधिक एसिड बनने से जुड़ी पेट की कुछ अन्य कंडीशन के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Panby 40 tablet is also used to prevent stomach ulcers and acidity that may be seen with the prolonged use of painkillers. यह प्रोटोन पंप इनहिबिटर यानी कि पीपीआई के नाम से जानी जाने वाली दवाओं की श्रेणी से संबंधित है। इस दवा को हो सके तो सुबह खाने के एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए। Dose आपकी अंडरलाइंग कंडीशन और दवा के प्रति आपके रिस्पॉन्स पर निर्भर करेगी। अगर आपके लक्षण जल्दी से ठीक हो जाते हैं तब भी आपको निर्धारित अवधि तक इसका सेवन जारी रखना चाहिए। आप समय समय पर कम मात्रा में भोजन करके इलाज की कुशलता बढ़ा सकते हैं और जैसे चाय और कॉफ़ी जैसे कैफीन युक्त ड्रिंक्स और मसालेदार या फैटी खाना खाने से बच सकते हैं। इस दवा के साथ देखे गए सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सिर दर्द, चक्कर आना, पेट फूलना यानी कि गैस बनना, डायरिया यानी कि दस्त और पेट में दर्द शामिल हैं। ये लक्षण आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। लंबे समय तक इस दवा के इस्तेमाल से साइड इफ़ेक्ट का जोखिम बढ़ सकता है। उदाहरण के लिए, एक वर्ष से अधिक समय तक इस दवा का इस्तेमाल आपके हड्डी के फ्रैक्चर का जोखिम बढ़ा सकता है, विशेष रूप से हाई Dose के साथ। हड्डियों की क्षति यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस को रोकने के तरीकों जैसे कैल्शियम और विटामिन डी सप्लीमेंट लेने के बारे में अपने डॉक्टर से बात करें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको लिवर संबंधी गंभीर समस्याएं हैं, एचआईवी के लिए दवाएं ले रहे हैं और अतीत में इसी तरह की दवाओं से कभी एलर्जिक रिएक्शन हुए या हड्डी के नुकसान यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस से पीड़ित है तो आपको अपने डॉक्टर को बताने की ज़रूरत है। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।